Riyan Parag को अब Team India में मौके मिलने लगे हैं, लेकिन यही Riyan Parag हैं जिन्हें ipl में ट्रोल किया जाता था। इन्हें लोग कहते थे कि समझ नहीं आता कि Riyan Parag को rajsthanroyals की प्लेइंग इलेवन में जगह कैसे मिल जाती है जब वो परफॉर्मेंस ही नहीं देते। लेकिन अब Riyan Parag के बारे में सबकी राय बदल चुकी है। रियान का डेब्यू जिम्बाब्वे दौरे पर हुआ था, जहां Team India ने पांच मैचों की टी ट्वेंटी आई सीरीज खेली थी और वहां कप्तान थे शुभमन गिल। वहां तो Riyan Parag कुछ खास नहीं कर पाए थे, लेकिन श्रीलंका के खिलाफ टी ट्वेंटी आई और ओडीआई में तो उन्होंने कमाल ही कर दिया। खासकर ओडीआई में जब तीसरे मुकाबले में उनका डेब्यू हुआ, वहां Riyan Parag ने तीन विकेट चटकाए, खासकर अविष्का फर्नांडो का जो छियानवे रन बनाकर खेल रहे थे और काफ़ी डेंजरस दिख रहे थे। बॉलिंग में Riyan Parag ने कमाल किया है, लेकिन बल्लेबाजी में अभी वो दमखम नहीं दिखा पाए हैं। Riyan Parag को Team India में मिलते बार-बार मौके तीन खिलाड़ियों का पत्ता टी ट्वेंटी आई और ओडीआई टीम से काट सकते हैं। चलिए उन तीन खिलाड़ियों के बारे में आपको इस वीडियो में बताते हैं। पहले खिलाड़ी हैं Rinku Singh. रिंकू को जनरली टी ट्वेंटी और ओडीआई में मिडिल ऑर्डर में बल्लेबाजी करवाई जाती है। नंबर पाँच या नंबर छः पर वो बल्लेबाजी करते हुए नजर आते हैं, लेकिन रिंकू एक स्पेशलिस्ट बल्लेबाज हैं और गौतम गंभीर एरा में हमने देखा है कि बॉलर्स ने बैटिंग भी की है और बैटर्स ने बॉलिंग भी की है। इसलिए मैनेजमेंट ये देखेगी कि ज़्यादातर टीम में ऑलराउंडर कितने ज़्यादा हमें नजर आते हैं। तो यहाँ Riyan Parag स्पिन गेंदबाजी भी करते हैं और साथ ही मिडिल ऑर्डर में बल्लेबाजी भी कर लेते हैं, तो इस वजह से Rinku Singh का पत्ता टीम से कट सकता है। दूसरे खिलाड़ी हैं Shivam Dube. Shivam Dube international cricket में अभी तक बिगेस्ट फ्लॉप साबित हुए हैं। ipl में दुबे कुछ और नजर आते हैं और इंटरनेशनल Cricket में कुछ और। यहां तक कि कुछ रिपोर्ट्स में ये भी दावा किया गया है कि अब Shivam Dube को ओडीआई टीम में कभी जगह ही नहीं मिलेगी, क्योंकि दुबे को श्रीलंका दौरे में पूरा मौका दिया गया है, लेकिन वो मौके को कैपिटलाइज नहीं कर पाए हैं। Shivam Dube पेस का ऑप्शन देते हैं और Riyan Parag स्पिन का ऑप्शन देते हैं। लेकिन अगर चैंपियंस ट्रॉफी की तैयारियों के हिसाब से देखें तो चैंपियंस ट्रॉफी एशिया में खेली जानी है और ऐसे में गौतम गंभीर उस खिलाड़ी को ज़्यादा प्रेफरेंस देंगे जो बल्लेबाजी भी करता हो और साथ ही साथ स्पिन गेंदबाजी का विकल्प भी देता हो। और अब नंबर आता है kl rahul का। अब आप सोच रहे होंगे कि kl rahul क्यों, क्योंकि kl rahul और Riyan Parag का तो कोई कंपैरिजन ही नहीं है, क्योंकि kl rahul तो विकेट कीपर बैट्समैन है और Riyan Parag एक ऑलराउंडर हैं। राहुल एक अच्छे बल्लेबाज हैं जो Team India के लिए तीनों ही फॉर्मेट में खेलते हुए नजर आते हैं। अगर विकेट कीपर के तौर पर टीम में ऋषभ पंत को रखा जाता है और kl rahul को एज ए स्पेशलिस्ट बैट्समैन के तौर पर टीम में रखने की बात होती है तो राहुल के लिए दिक्कतें हो सकती है, क्योंकि ऑब्वियसली मैनेजमेंट तो ऑलराउंडर को ही प्रेफरेंस देगी। तो ये थे वो तीन खिलाड़ी जिनके लिए Riyan Parag गले की हड्डी बन सकते हैं। बाकी आपके क्या व्यूज़ हैं आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके हमें ज़रूर बताइए और साथ ही साथ हमारे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिए।